Hello friends, welcome to tasty food with sangeeta. आज हम गुजरात की फेमस डिश fafda बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ मैं fafda बनाने के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताऊंगी, जिससे आपके fafda एकदम हंड्रेड परसेंट मार्केट जैसे बनेंगे। तो सबसे पहले fafda बनाने के लिए आपको लेना है बेसन। तो बेसन यहाँ पर आपको बिल्कुल बारीक लेना है। तो बेसन को मैंने एक बाउल में डाल दिया है। एक कप बेसन लिया है मैंने। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच अजवाइन। इसमें आपको अजवाइन ज़रूर डालना है क्योंकि fafda का टेस्ट अजवाइन से ही बहुत अच्छा आता है। अब इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, ये कलर के लिए है हल्दी पाउडर। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच ऑयल। ऑयल डालने से fafda एकदम खस्ता बनेंगे। ऑयल इसमें हमें बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है, वरना जब आप fafda को फ्राई करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा ऑयल सोख लेंगे और fafda इतने टेस्टी नहीं लगेंगे। अब इस ऑयल को अच्छी तरीके से बेसन में हमें मिक्स कर देना है। अब यहाँ पर मैं इसे देखो इस तरीके से बांध के देखूंगी तो एकदम परफेक्ट लड्डू की तरह नहीं बंधना चाहिए, इस तरह थोड़ा-थोड़ा बिखरा सा रहना चाहिए। तो इसका मतलब fafda में मोयन परफेक्ट है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसका डो तैयार करना है। पानी एक साथ हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत ही थोड़ा सा ही पानी लगेगा इसमें, क्योंकि हमें इसका बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो नहीं लगाना है। जिस तरह का डो पूरी का होता है ना, उससे थोड़ा सॉफ्ट डो चाहिए, लेकिन रोटी से थोड़ा सा हार्ड डो चाहिए हमें इसके लिए। अब डो को अच्छी तरीके से गूंदते हुए हमें चिकना कर लेना है। बहुत ही अच्छी तरीके से गूंदना है इसे। अब यहाँ पर ये डो तैयार हो गया है, तो लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, एक चम्मच, ताकि से ये अच्छे से चिकना हो जाए और बेसन हाथों में ना चिपके। तो इस तरीके से टोटल हमने इसमें तीन चम्मच ऑयल डाला है। fafda को एकदम परफेक्ट खस्ता बनाने के लिए इसमें आपको घी का यूज़ नहीं करना है, ऑयल का यूज़ करना है, तभी ये एकदम अच्छे बनेंगे। अब डो अच्छी तरीके से लगकर तैयार हो गया है, तो इससे छोटी-छोटी हमें लोइयां तोड़ लेनी है। लोइयां बहुत ज़्यादा बड़ी ना तोड़ें, थोड़ी छोटी लोई बनाएं। अगर आप मोटी लोई बनाएंगे तो fafda अच्छे नहीं बनेंगे, वो मोटे बनेंगे और इतने खस्ता भी नहीं बनेंगे। तो fafda को परफेक्ट तरीके से बनाने के लिए लोई छोटी बनाना बहुत ज़रूरी है। छोटे नींबू के साइज़ की मैंने ये लोई बनाई है। अब इन्हें हम गोल गोल कर लेते हैं। अगर आपको ये fafda की recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। fafda के बारे में सारे टिप्स एंड ट्रिक्स जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा, ताकि आप एकदम मार्केट जैसे परफेक्ट fafda बनाकर तैयार कर सकें।
लोई बनाने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट काम है fafda को बेलना। तो अगर आप fafda को इस तरीके से बेलन से बेल कर बनाएंगे तो fafda बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा, क्योंकि ट्रेडिशनली fafda को बेलन से बेल कर नहीं बनाया जाता है। ये तरीका पूरी तरह रॉन्ग है, क्योंकि इससे fafda मोटा भी बनेगा और जिस तरह का fafda हमें मार्केट में मिलता है ऐसा fafda ये बनके तैयार नहीं होगा। अब हम दूसरा तरीका देख लेते हैं। देखिए, इस तरीके से हमने लोई बनाई, एक तरफ से लोई को चौड़ा किया और एक तरफ से थोड़ा पतला, और फिर इसको हम बोर्ड पर रखेंगे या चकले पर और फिर हथेली से आगे की तरफ घिसेंगे। तो ये हथेली से आगे की तरफ घिसने का तरीका तो सही है, ये देखिए, लेकिन अभी भी ये fafda परफेक्ट नहीं है। वो कैसे, वो मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए, जो हथेली पर बचा है इसे हम अलग हटा देंगे, इस तरीके से कटोरी से निकाल देंगे। लेकिन ये देखिए, पीछे का जो किनारा है वो मोटा है, तो ये fafda भी हमारा परफेक्ट नहीं है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि सही तरीका क्या है। तो सही तरीके के लिए आपको लोई लेनी है और इसको इस तरीके से लंबा करना है। दोनों तरफ से एक जैसी है, कहीं से पतली कहीं से चौड़ी नहीं है। अब आपको लोई को रखना है एक चकले पर या बोर्ड पर। चकले या बोर्ड को ऑयल लगाकर चिकना नहीं करना है। हथेली से इसको थोड़ा दबाना है, इस तरीके यहाँ से हथेली से हमने दबा दिया और इसको चपटा कर दिया, और फिर हथेली से प्रेशर लगाते हुए आगे की तरफ इसको हम इस तरह घिसेंगे। इससे एकदम बढ़िया fafda बनेगा, बहुत ही पतला बनेगा और इसके जो एजेस हैं वो भी ऐसे बनेंगे जैसे कि मार्केट का fafda हो। अगर आप बोर्ड पर या चकले पर ऑयल लगा लेंगे तो ये उस पर चिपकेगा नहीं, और यहाँ अच्छा fafda बनाने के लिए इसका चिपकना बहुत ज़रूरी है बोर्ड पर। अब जो हाथ में डो लगा रह गया है इसे किसी कटोरी वगैरह पर इस तरीके से आप निकाल दें। ये आप देख सकते हैं कि एकदम परफेक्ट हमारा fafda बना है, दोनों तरफ से एकदम पतले एजेस हैं। और अब इसे निकालने का सही तरीका क्या है वो मैं बता देती हूँ। इसके लिए आपको एक नाइफ़ लेना है और नाइफ़ को टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना है, बिल्कुल इसे सीधा रखना है, चपटा, और फिर इस fafda को आपको निकालना है। हाथ से इस fafda को आपको नहीं निकालना है वरना ये टूट जाएगा। आपको चाकू को बिल्कुल भी कहीं भी बीच में टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना है, तिरछा नहीं करना है, वरना fafda टूट जाएगा। एकदम चपटा रखते हुए, बिल्कुल छुलाते हुए इसको निकालें, बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। ये देखिए, एकदम परफेक्ट fafda बनके तैयार हुआ है। इसके एजेस भी एकदम स्मूथ नहीं होते हैं, ऐसे ही टेढ़े मेढ़े से होते हैं। तो इसी तरह का ये बना है और एकदम पतला बना है। ये एकदम परफेक्ट तरीका है हमारा fafda बनाने का। और अब जो इस बोर्ड पे थोड़ा सा ये डो लगा रह गया है ना, तो सेकंड fafda बनाने से पहले हम इसको हटाएंगे, इसको हटाएंगे और फिर अगला fafda बनाएंगे। तो सारे फाफड़े हमें इसी तरह बनाने हैं। जो एक बनाने के बाद थोड़ा बहुत लगा रह जाए उसे आप हटाएं और फिर दूसरा fafda बनाएं। और यहाँ ख़ास ज़रूरी बात कि fafda बनाने से पहले हमें बोर्ड को या चकले को बिल्कुल भी चिकना नहीं करना है और जहाँ तक पॉसिबल हो सके इसे लकड़ी के ही सरफेस पर बनाएं, fafda एकदम परफेक्ट बनेगा।
और प्रेशर देते हुए इसे आगे की तरफ हमें घिसना है। एकदम मार्केट जैसा fafda ये बनके तैयार होगा। ये देखिए बनाए ना एकदम परफेक्ट। फिर से मैंने ये नाइफ़ लिया है और एकदम इसे सीधा रखा है। एकदम सीधा रखते हुए हमें इसे निकालना है। हाथ से अगर आप इसे निकालेंगे ये बिल्कुल नहीं निकलेगा, टूट जाएगा। अगर आप नाइफ़ को टेढ़ा मेढ़ा कर देंगे तो भी ये fafda टूट जाएगा। बिल्कुल सीधा रखना है नाइफ़ को और बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। ये देखिए,
अब जो बोर्ड पे लगा रह गया है इसे हम साफ़ कर देंगे। हमें एक साथ बहुत ज़्यादा fafda बना के तैयार नहीं करने हैं, चार पांच fafda बना लें और इनको फ्राई करें। बनाते जाएं और फ्राई करते जाएं। तो इनके लिए मैंने ऑयल गरम करने पहले ही रख दिया था। ऑयल मीडियम हॉट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल हमें नहीं चाहिए। और गैस का फ्लेम भी आपको लो टू मीडियम रखना है। ऑयल में मैंने थोड़ा सा डो डालकर चेक किया है, डो धीरे धीरे ऊपर आया है, इसका मतलब एकदम ऑयल परफेक्ट है, ऐसा ही हमें चाहिए। अब इसमें हमें ये fafda डाल देने हैं। fafda का साइज़ थोड़ा बड़ा होता है तो आप पॉसिबल हो सके तो किसी बड़ी कढ़ाई या चौड़े पैन वगैरह का यूज़ करें इनको तलने के लिए। एक बार में बहुत ज़्यादा fafda इसमें आपको नहीं डालने हैं क्योंकि fafda थोड़े नाजुक होते हैं, टूटने का डर रहता है। अब यहाँ पर ये आप देख सकते हैं थोड़ी देर में fafda के ऊपर बबल्स आने लगे हैं, इसका मतलब हमारे fafda एकदम परफेक्ट बने हैं। अब fafda को हम पलट देंगे। इनको बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं किया जाता है, हल्का सा ही इनका गोल्डन कलर आने पर हम इनको निकाल लेंगे। इसी तरह का कलर हमें fafda का चाहिए होता है। तो बस अब fafda सिक कर तैयार हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। बहुत ही सावधानी से इन्हें निकाल लीजिए। तो अब ये fafda मैंने प्लेट में निकाल लिए हैं और fafda तलने के लिए हम कढ़ाई में डाल देते हैं। fafda तलने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही आसानी से बहुत कम समय में ये तल के तैयार हो जाते हैं। fafda बनाना कोई हार्ड काम नहीं है, बहुत ही इजी है। बस थोड़े से टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जिनको आपको याद रखना है और बस आप आसानी से एकदम परफेक्ट fafda बनाकर तैयार कर सकेंगे। अब ये fafda भी फ्राई हो गए तो इन्हें मैं निकाल लेती हूँ। अब इसी तरीके से सारे fafda हमें बनाकर तैयार कर लेने हैं। इन fafda को तली हुई हरी मिर्च के साथ सर्व किया जाता है। अब ये हमारे fafda बनके तैयार हो गए हैं। तो मैं आपको यहाँ पर ये fafda तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि fafda कितने खस्ता बने हैं। ये देखिए बहुत ही खस्ता बने हैं। जब मैंने इस तरीके से मुट्ठी में इस तरह कर रही हूँ तो एकदम चूर चूर हो रहा है ये fafda. तो आप भी अपने घर पर इसी तरह के fafda बनाकर तैयार कर सकते हैं। recipe पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो।